नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका Indian dish by Dev में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ पूड़ी साथ में आलू की झोलदार सब्जी, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। अगर आप भी इस तरह से एक बार बनाएंगे तो हर बार आलू की सब्जी इसी तरह बनाएंगे। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे लगभग एक बड़े चमचा से एक चम्मच तेल, तेल गर्म हो जाने पर एक चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा जब अच्छी तरह चटक जाए एक बड़ी इलायची डाल देंगे। बड़ी इलायची को हमेशा फोड़ कर डालें, इससे फ्लेवर अच्छी आएगी। साथ में डालेंगे एक छोटी इलायची, चार लौंग, पाँच सात काली मिर्ची। मसाले को कुछ सेकंड के लिए फ्राई होने दें। उसके बाद जो हमने प्याज टमाटर का पेस्ट बना बनाकर रखा था उसे डाल देंगे। गैस को इस टाइम धीमे रखें, नहीं तो हो सकता है उछल के आ जाए हाथों में, इससे हाथ भी जल सकते हैं। और लगातार चलाते हुए गैस को धीमे करके, यानी मीडियम टू लो के बीच में करके लगातार चलाते रहना, जब तक कि हमारा ये मसाला प्याज और लहसुन हरी मिर्च जो भी है अच्छी तरह फ्राई ना हो जाए, जब तक कि मसाला तेल ना छोड़ने लग जाए। तो चलिए इसे लगातार फ्राई करते हैं। जब फ्राई हो जाती है, हमने जो टमाटर पेस्ट बनाकर रखे थे उसे डाल देंगे। साथ में डालेंगे आधे चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर। धनिया पाउडर आप चाहे तो थोड़ा कम भी कर सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक। मसाले के अब हमें सारे मसाले के साथ में एक बार फिर से अच्छी तरह मसाले को फ्राई कर लेनी है, जब तक कि हमारे मसाला तेल ना छोड़ने लगे। आप देख सकते हैं मसाला मिक्स होने के बाद कुछ इस तरह प्रकार दिखता है। इसका कलर बहुत ही खूबसूरत दिख रही है और साथ में इसमें से तेल भी निकलना शुरू हो गई है। हमने मसाले को लगातार चलाते हुए पाँच मिनट तक भून लिया था मीडियम टू लो गैस पर। मसाला फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे आलू कटी हुई, साथ में डालेंगे एक चम्मच मलाई, घर के दूध की फ्रेश बनी हुई मलाई है। साथ में डालेंगे मक्खन। अब दोबारा से सारे मसाले के साथ में आलू को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे ताकि आलू का जो टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया है। और आलू को चार मिनट तक मीडियम टू लो गैस पर फ्राई कर लेना है। इससे होगा ये जो हमारे आलू है इसका कच्चापन दूर हो जाएगा और आलू हाफ फ्राई भी हो जाएगी। आप देख सकते हैं आलू को पकाते हुए हमें लगातार पाँच से सात मिनट हो चुकी है मीडियम टू लो गैस पर। आलू का जो कलर है चेंज हो चुके हैं काफ़ी। और साथ ही अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला पाउडर, क्योंकि हम Cooker में बना रहे हैं। गरम मसाला पाउडर डालने के बाद में सब्जी को एक मिनट तक फ्राई कर लेनी है। उसके बाद में आवश्यकता अनुसार पानी डाल देंगे। झोलदार बना रहे हैं इसलिए हम थोड़ा पानी ज़्यादा डालेंगे। साथ में डालेंगे बारीक कटी हुई हरा धनिया। अब एक बार अच्छी तरह मिक्स कर देंगे चमचे की सहायता से। उसके बाद हम Cooker के ढक्कन को लगाकर दो सीटी आने तक पका लेंगे। तो चलिए दो सीटी आ चुकी है। अब हम जब तक सीटी खुल रहे हैं प्रेशर Cooker के तब तक पूरी की तैयारी कर लेते हैं। मैं यहाँ पे चार या पाँच पूरी के लिए आटा लगाऊंगी, आप अपनी आवश्यकता के अनुसार लगाएं।
साथ में हम डालेंगे पूरी में स्वाद अनुसार नमक। कुछ लोग नमक खाना पसंद नहीं करते तो नमक को स्किप कर दे। साथ में लेंगे आधे चम्मच अजवाइन। सर्दी हल्की हल्की पड़ने लगी है तो अजवाइन कोई नुकसान नहीं करता है और फिर भी अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे अच्छी तरह आटे को मिक्स करने के बाद में थोड़ी थोड़ी मात्रा में पानी डालना है और आटा लगाते हुए सॉफ्ट एक दो तैयार कर लेना है। हमारे आटा लगकर बिल्कुल रेडी है। अब हम आटे को रेस्ट के लिए नहीं रखेंगे, इसे हाथों हाथ ही बना लेंगे। तो इस वजह से इसे सॉफ्ट करने के लिए हम यहाँ पर लेंगे आधी चम्मच ऑयल। आप चाहे तो ऑयल के बजाय घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑयल डालने के बाद में फिर से एक बार हम आटे को दो मिनट तक लगा लेंगे। इससे हमारा आटा काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगी और हाथों हाथ पूरी बेलने पर भी कोई दिक्कत नहीं, पर आप चाहे तो 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख सकते हैं। दोबारा से हमने आटे को लगाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसमें से जितने बड़े पूड़ी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से छोटे-छोटे लोए तोड़ लेंगे और लोए को गोल आकार देते हुए दोनों हथेली के बीच में एक बॉल सा बना लेंगे। उसके बाद चपटा करके जिस तरह हम रोटियां बेलते हैं उसी तरह बेल लेंगे। लेकिन अगर आप चाहे तो उसे ऐसे भी बना सकते हैं, मतलब पूरी को ऐसे भी तल सकते हैं। लेकिन अगर गोल शेप देना चाहते हैं तो उसके लिए आप एक बार रोटी की तरह अच्छी तरह बड़ा ऐसे बेल लें। आप जितने बड़ा चाहे या मोटी, जितनी मोटी चाहे बरोबर में। बस ये है कि जिस टाइम आप बेले इस बात का ध्यान रखें कि एक साइड ऊंचा या एक साइड नीचे नहीं होना चाहिए, चारों तरफ पूरी बिल्कुल बरोबर होना चाहिए। हमारी ये देख सकते हैं ये बेल, बेल कर तैयार है। अब हम मैं यहाँ पे ले रही हूँ ये एक छोटा सा टिफिन है, उसको आप चाहे प्याली ग्लास कुछ भी ले सकते हैं जो आपको पसंद हो, आप या फिर आप जितने बड़ी साइज़ का बनाना चाहते हो। जब ये कट जाएगा तो, तो हाथों की सहायता से किनारे को निकाल दे। आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट पूरी बनकर बिल्कुल तैयार है और बिल्कुल चारों तरफ से बरोबर गोल है और देखने में भी कितनी पतली है। तो चलिए अब गैस की तरफ चलते हैं। हमने यहाँ पे तेल को गर्म होने के लिए गैस पर रख दिया था। तेल को चेक करने के लिए थोड़ा हल्के हाथों से जैसे ऊपर रखेंगे तो भाप सा आएगा और उसके बाद में तेल अच्छे से गर्म कर लेना है। फिर हमें पूरी को डाल देनी है। अगर तेल अच्छे से गर्म होगा और आपने जो आटा लगाया वो परफेक्ट होगी तो हमें ज़्यादा छेड़खानी करने की ज़रूरत नहीं है। ये पूरी जो डाला है आप देख पा रहे होंगे अपना आप ही मतलब तैरते हुए ऊपर आ चुके हैं और साथ ही ये बहुत ही बढ़िया फूल रही है। इसमें हमने कोई छेड़खानी नहीं किया, ये अपना आप ही तैर रहा है और साथ ही फूलते भी जा रही है। और आप अगर चाहे कि मतलब इससे थोड़ा जल्दी काम हो तो इसके लिए आपके पास एक ऑप्शन और है जिससे भी आप अपने काम को जल्दी और आसानी से कर सकते हैं। इसके लिए इस पूरी को कर देते हैं साइड में, जैसे हाफ फ्राई हो जाएगा तो इसे साइड में कर दीजिए और साथ में दूसरी पूरी इसे कढ़ाई में डाल दीजिए। ये बिल्कुल नहीं चिपकेगा, कभी आप ट्राई करना। आ, तो चलिए ये भी देख लेते हैं कि सच में पूरी चिपकती भी है कि नहीं। आप देख पा रहे होंगे बिल्कुल अलग अलग है, बिल्कुल ही नहीं चिपक रहा है। इस तरह से काम करके आप भी एक साथ बहुत जल्दी मतलब पूड़ियाँ बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए इसी तरह सारे पूड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेते हैं। वैसे हमारी एक पूरी लगभग नहीं हो चुकी है, लगभग हो चुकी है। तो सबसे पहले तो इसे उतार लेंगे, उसके बाद में जो दूसरा है उसमें टाइम लगेगा थोड़ा सा, और जब तक दूसरा होगा तब तक हम तीसरा डाल के इसी तरह लगातार दो या फिर तीन इस तरह से जल्दी जल्दी सेक लेंगे, तो इससे काम आसानी हो जाएगी। तो चलिए हमारी पूड़ियाँ बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे उतार लेते हैं और साथ में इसे गर्मा गर्म परोसने की तैयारी कर लेते हैं। तो दोस्तों आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, इससे हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगी। मिलते फिर किसी नए वीडियो के साथ में।